दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं Bajaj सिटी 110 के एबीएस वेरिएंट के बारे में, जो कि बहुत जल्द इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाली है। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं Bajaj के और कुछ बाइकों के बारे में और Bajaj के बारे में कि ये कैसे इस कम प्राइस में Bajaj सिटी 110 में एबीएस दे सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि Bajaj की प्लेटिना 110 एबीएस अकेली ऐसी bike है जो इंडिया की नहीं, शायद पूरी दुनिया की सबसे छोटे सेगमेंट की एबीएस वाली bike है और ये सबसे पहले Bajaj ने किया है। अब इसके बाद तो बहुत से लोग कॉपी करना चाहेंगे, अदर कंपनियां कॉपी करना चाहेंगी और बहुत लोगों ने तो कॉपी करने के बारे में सोच भी लिया होगा, फिर चाहे वो हीरो हो, चाहे वो होंडा हो, चाहे वो टीवीएस हो। तो इन लोगों ने तो अब स्टार्ट किया होगा शायद माइंड में कि मुझे एबीएस देना है, लेकिन Bajaj ने प्लेटिना के ऊपर बहुत पहले ही सोच के रखा हुआ था और अचानक से लॉकडाउन से काफ़ी एक महीने पहले रिलीज भी कर दिया था। और आप सभी को पता होगा कि Bajaj की प्लेटिना 110 एबीएस इकलौती ऐसी bike है जो सबसे ज़्यादा पसंद की गई एबीएस के मामले में, डिस्क के मामले में। और Bajaj की प्लेटिना 110 एबीएस में आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम मिलता है। रियर में डिस्क अभी फिलहाल नहीं आने वाला है क्योंकि उन्हें बजट से बजट के अंदर रह करके एक ऐसी bike को तैयार करना था जो लोगों की पहुंच के अंदर रहे और उन्हें सेफ्टी भी मिल जाए, जो कि आपको पता ही है कि एबीएस की वजह से कितने सारे एक्सीडेंट्स रोके जा सकते हैं। जबकि बहुत से लोग ऐसे भी होंगे वीडियो के कमेंट सेक्शन में अभी बोलेंगे कि एबीएस कोई खास ज़रूरत है नहीं, क्योंकि इससे पहले भी लोग बिना एबीएस और बिना डिस्क वाली bike चलाया करते थे, तो क्या वो मर जाया करते थे। ऐसे बहुत से मुझे कमेंट मिल चुके हैं और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी ऐसे कुछ कमेंट आने वाले हैं जो कि आप शायद बाद में देखेंगे। फिलहाल अभी ऐसे लोग अगर नहीं आए हैं तो कमेंट सेक्शन बचा हुआ है। इससे पहले अगर कोई ब्रांड था जो सबसे छोटे सेगमेंट में था तो वो था केटीएम की आरसी 125 और ड्यूक 125, और ये इकलौती ऐसी bike थी Bajaj के प्लेटिना के आने से पहले तक जो सबसे छोटे सेगमेंट में आपको एबीएस दिया करती थी। लेकिन हाँ, केटीएम की 125 सीरीज़ काफ़ी महंगी हो जाती है, एक लाख पंचानवे से एक लाख बानवे हज़ार रुपये के आसपास की प्राइस उसकी ऑन रोड पड़ती है, तो काफ़ी महंगी bike हो जाती है 125 सीसी के सेगमेंट में। लेकिन फिर भी वो पॉपुलर है अपने सेगमेंट में और बहुत ही ज़्यादा सेल भी लेकर के आती है। जस्ट वैसे ही Bajaj में अगर देखा जाए तो Bajaj के पास दो तीन प्रोडक्ट ऐसे हैं जो बहुत अच्छा सेल ले आती है, जिसमें से एक है प्लेटिना, दूसरा है पल्सर और तीसरा थी आरएस। और सिटी भी आप थोड़ा बहुत ले सकते हैं, लेकिन आरएस की सेल उतनी अच्छी नहीं है जितना कि सिटी 110 की है। तो जिस तरीके से Bajaj की प्लेटिना 110 में एबीएस दिया गया था, जस्ट वैसे ही Bajaj की सिटी 110 में भी अब आपको एबीएस देखने को मिल जाएगा। दोनों ही बाइकों में इंजन तो सेम है, परफॉर्मेंस भी सेम ही आने वाली है, केवल आपको फ्रंट में डिस्क और एबीएस दे दी जाएगी, जिसकी वजह से आपको थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा देना पड़ेगा। लेकिन ये प्राइस Bajaj की प्लेटिना 110 एबीएस से थोड़ी सी कमी रहने वाली है, क्योंकि इसे अपने सेगमेंट में और अपनी लुक वाइज अंदर ही रहना है बजट के अंदर, ताकि ये लोगों के अंदर पॉपुलर भी हो सके और सेल भी ला सके। अगर आप सिटी 110 को देखते हैं तो वो थोड़ा सा ऑफ रोड टाइप bike दिखती है, चाहे आप उसे मडगार्ड के तौर पे देख लें या फिर फ्रंट सस्पेंशन के बूट को देख लें, जो कि रबर का एक बूट होता है, उसकी वजह से थोड़ा सा वो जो लुक है एक ऑफ रोड bike जैसा आता है और टायर का प्रोफाइल भी कुछ ऐसा बनाया गया है, डिज़ाइन भी ऐसा दिया गया है कि वो आपको ऑफ रोड की याद दिला दे। बात करें अगर Bajaj प्लाटिना के एबीएस वाले वेरिएंट की, तो उसका एक शोरूम अगर आप देखें तो साठ हज़ार नौ सौ रुपये का बनता है आज के डेट में यूपी के अंदर। तो ये इकलौती ऐसी bike है जो केवल इकसठ हज़ार रुपये के अंदर आपको एबीएस प्रोवाइड करवा देती है। और इसके बाद अब जा कर के यहाँ पर Bajaj CT110 के अंदर आपको जो इसका प्राइस पड़ता है एक्स शोरूम अभी तक जो आती थी बिना डिस्क और एबीएस वाली, वो चौवन हज़ार रुपये की पड़ती है। लेकिन जैसे ही इसके अंदर आपको एबीएस और डिस्क मिल जाएगी, इस bike की प्राइस लगभग अट्ठावन से उनसठ हज़ार रुपये हो जाएगा, जो कि दो हज़ार से ढाई हज़ार रुपये कम रहेगा Bajaj की प्लेटिना 110 ABS से। तो लुक वाइज ये bike भी काफ़ी अच्छी है। एक तरह से आप इसे ऑफ रोड bike कह सकते हैं और एक ऑफ रोड bike में ड्रम ब्रेक उतने अच्छे नहीं जचते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ग्रेवल्स होते हैं, गिट्टी होती है, मिट्टी होती है, कीचड़ होता है और वहाँ पर आप अगर बिना एबीएस या बिना डिस्क वाली bike चलाते हैं तो वो उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपको ब्रेकिंग डिस्टेंस कम करके नहीं दे सकती है, जिसकी वजह से आपको एबीएस तो चाहिए ही चाहिए पहाड़ों पर या फिर नालों पर, जो कि आप देखते ही हैं कि वाटर क्रॉसिंग होती है कई जगहों पर जो ऑफ रोडिंग करते हैं, तो इसकी वजह से यहाँ पर आपको एबीएस की तो ज़रूरत है ही। तो उम्मीद करते हैं कि Bajaj बहुत जल्द लॉकडाउन खुलने के एक डेढ़ महीने के अंदर ही आपको ct110 ABS दे दे, जो कि आपको काफ़ी अच्छी दिखेगी। लुक वाइज भी ये bike जस्ट सेम रहने वाली है, परफॉर्मेंस वाइज भी पूरी तरीके से सेम रहेगी। अगर इसमें कुछ चेंज होने वाला है तो वो होगा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, थोड़ा सा इसमें एलईडी या फिर थोड़ा बहुत चेंज किया जाएगा और साथ में इसके फ्रंट सस्पेंशन को एबीएस और डिस्क के लायक तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। भाई वीडियो अच्छी लग गई है तो लाइक ज़रूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक यार ख्याल रखना अपना और अपनी bikes का। Bye bye.